हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे हैं डेली टेन synonyms और आज का जो हमारा पहला वर्ड है adage, A D A G E, adage. Adage का मतलब क्या होता है? कहावत, प्रोवर्ब को बोलते हैं एडेज। तो ये जो प्रोवर्ब हो जाएगा ये इसका सिनोनिम हो जाएगा। इसका एक सिनोनिम और होता है maxim, M A X I M, इसका भी मतलब कहावत ही होता है। नेक्स्ट वर्ड है एडेमेंट। नेक्स्ट वर्ड हमारा है एडेमेंट। एडेमेंट का मतलब क्या होता है? अडिग, जो किसी बात को लेकर अडिग हो, जिद्दी हो, किसी के सामने झुके ना, उसको हम बोलते हैं एडेमेंट। इसका सिनोनिम हो जाएगा अनयील्डिंग। तो ये जो अनयील्डिंग वर्ड है ये बना है यील्ड से, Y I E L T. Yield का मतलब होता है आत्मसमर्पण करना, मतलब किसी के सामने झुक जाना, उसको हम बोलते हैं यील्ड। तो यील्ड से ही बना है अनयील्डिंग। अनयील्डिंग का मतलब क्या हो जाएगा कि जो किसी के सामने झुकता ना हो, अडिग हो, जिद्दी हो, उसको हम अनयील्डिंग बोलेंगे। और ये एडेमेंट का सिनोनिम है। इसका एक और सिनोनिम हो जाएगा एडेमेंट का stubborn, S T U double B O R N, stubborn. ये इसका सिनोनिम हो जाएगा एडेमेंट का। तो एडेमेंट के दो सिनोनिम हो सकते हैं, एक तो स्टबर्न और एक अनयील्डिंग। नेक्स्ट है एडिक्टेड। एडिक्टेड का मतलब क्या होता है कि जो लत्ती हो, जो मतलब किसी काम का या फिर किसी चीज़ का लत्ती हो, जिसको लत हो, उसको हम क्या बोलते हैं? Addicted. A double D I C T E D, addicted. इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? डिवोटेड। नेक्स्ट वर्ड है addle, A double D L E. Addle का मतलब होता है भ्रमित हो जाना, कंफ्यूज हो जाना, उसको हम बोलते हैं एडल। और इसका एक और सिनोनिम हो जाएगा perplexed, P E R P L E X E D, perplexed. इसका भी मतलब यही होता है कि कंफ्यूज हो जाना।
नेक्स्ट वर्ड है adept, A D E P T. Adept का मतलब क्या होता है? कुशल या फिर दक्ष। जो किसी भी काम को करने में कुशल हो, दक्ष हो, उस काम में निपुण हो, उसको हम क्या बोलते हैं? एडेप्ट बोलते हैं। और एडेप्ट का सिनोनिम हो जाएगा स्किलफुल या फिर प्रोफिशिएंट। इस वर्ड को हमने कंफ्यूजिंग वर्ड्स में भी पढ़ा था, वहाँ पे हमने इस वर्ड को कैसे याद किया था? Adept, A D E P T, adept. तो इस वर्ड में क्या है? ई लगा हुआ है, ई। ई से हम याद रखेंगे एक्सपर्ट। ई से हम क्या याद रखेंगे? एक्सपर्ट। और एक्सपर्ट, एक्सपर्ट से क्या हो जाएगा? कुशल या फिर दक्ष। मीन्स कोई भी किसी काम को करने में एक्सपर्ट हो, कोई पर्सन जो कि एक्सपर्ट हो, कुशल हो, दक्ष हो कोई काम को करने में, वो क्या कहलाएगा? एडेप्ट कहलाएगा। उसकी जो स्किल है वो क्या कहलाएगी? एडेप्ट कहलाएगी। तो इस वर्ड को हम ऐसे याद रख सकते हैं। और इसी से रिलेटेड हमने एक और वर्ड पढ़ा था, वो वर्ड ये था A D A P T, adapt. इस एडेप्ट का मतलब क्या था? मतलब अपने आप को वातावरण के अनुसार अनुकूल बनाना, अपने आप को अनुकूल बनाना, वातावरण के हिसाब से अपने आप को ढाल लेना, उसको हम बोलते हैं adapt, A D A P T. और इस वर्ड को हमने कंफ्यूजिंग वर्ड में कैसे याद किया था? यहाँ पे एक स्पेलिंग आ रही है ए, तो ए से हम याद रखेंगे एयर। एडेप्ट में ए आ रहा है तो ए से हम याद रखेंगे एयर, और एयर का मतलब होता है हवा, मतलब हमारे आसपास की हवा मीन्स हो जाएगा कि हमारे सराउंडिंग में, हमारे चारों तरफ जो भी वातावरण है वो हो जाएगा। तो वातावरण के हिसाब से अपने आप को ढाल लेना, उसके अनुकूल बना लेना, उसको हम क्या बोलते हैं? एडेप्ट बोलते हैं, A D A P T. तो इन दोनों वर्ड को हमने कंफ्यूजिंग वर्ड्स में याद किया था। अगर आपने कंफ्यूजिंग वर्ड्स नहीं पढ़े हैं मेरे चैनल पे, तो आप मेरे प्लेलिस्ट पे जाके कंफ्यूजिंग वर्ड्स को पढ़ सकते हैं। अब हम नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है adhere, A D H E R E, adhere. Adhere का मतलब होता है चिपकना, स्टिक को बोलते हैं। एडहियर का मतलब क्या हो जाएगा? चिपकना। और इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? स्टिक।
इसका एक और सिनोनिम हो जा, होता है C L I N G cling. Cling इसके दो सिनोनिम हो सकते हैं, एडहियर का एक तो हो जाएगा स्टिक और एक हो जाएगा क्लिंग। अब हम बात करते हैं कि एडहियर के साथ टू का यूज़ होता है और ये क्या होता है, फ्रेजल वर्ब होता है। ये जो वर्ड एडहियर है, A D H E R E, adhere, इसके साथ टू का यूज़ होता है और ये क्या होता है, फ्रेजल वर्ब होता है। इसका मतलब क्या होता है, पालन करना, किसी लॉ का पालन करना या फिर किसी के आज्ञा का पालन करना, टू ओबे अ लॉ, किसी नियम का पालन करना, कानून का पालन करना या फिर किसी के आज्ञा का पालन करना, उसको हम क्या बोलते हैं, अडहेयर टू। और ये हमारा क्या होता है, फ्रेजल वर्ब होता है। नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं एडजेसेंट। एडजेसेंट का मतलब क्या होता है, सटा हुआ या फिर समीप, उसको हम बोलते हैं एडजेसेंट। और इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा, क्लोज। हम मैथ में पढ़ते हैं एडजेसेंट फिगर, मतलब जो फिगर सटे हुए रहते हैं, जो फिगर समीप रहते हैं, पास में रहते हैं, नियर रहते हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं, एडजेसेंट फिगर बोलते हैं। और हम ये भी पढ़ते हैं एडजेसेंट एंगल, मतलब वो एंगल जो कि सटे हुए हैं, एकदम नियर हैं, क्लोज हैं, उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, एडजेसेंट एंगल बोलते हैं। और ये हम किसमें पढ़ते हैं, मैथ में पढ़ते हैं इस वर्ड को। नेक्स्ट वर्ड है एजर्न। एजर्न, यहाँ पे जो डी है ये साइलेंट है। Adjourn, A D J O U R N, ये इसकी स्पेलिंग है और यहाँ पे जो डी है वो साइलेंट है। एजर्न का मतलब क्या होता है, टालना, पोस्टपोन करना। किसी भी चीज़ को टालना, उसको पोस्टपोन करना, उसको हम बोलते हैं एजर्न। कुछ वर्ड ऐसे होते हैं जिसमें डी साइलेंट होता है, जैसे अगर मैं बात करूं ए डी जे ई सी, हम पढ़ते हैं वर्ड एडजेक्टिव, उसकी स्पेलिंग क्या होती है, A D J E C T I V E. तो इसको हम लिखते हैं एडजेक्टिव, लेकिन यहाँ पे डी साइलेंट होता है और इसको हम प्रोनाउंस कैसे करते हैं, एडजेक्टिव। एडजेक्टिव, ए के बाद डायरेक्ट हम जे को बोलते हैं एडजेक्टिव, यहाँ पे डी साइलेंट होता है। तो ऐसे ही बहुत सारे वर्ड होते हैं जिसमें ए के बाद डी आता है और डी साइलेंट होता है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं एजर्न, यहाँ पे डी जो है वो साइलेंट है। नेक्स्ट वर्ड है एजंक्ट।
एजंक्ट में भी डी साइलेंट है। इसका मतलब क्या होता है? जुड़ा हुआ, एडिशन। तो एजेंट का, एजंक्ट का सिनोनिम क्या हो जाएगा? एडिशन हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड है अज्योर। अज्योर में भी डी जो है वो साइलेंट है। अज्योर का मतलब होता है शपथ दिलाकर पूछना। शपथ दिलाकर किसी से कुछ पूछना, उसको हम बोलते हैं अज्योर। इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? इंट्रीट। इनट्रीट, ये इसका सिनोनिम है। अगर मैं इसके एग्जाम, एग्जाम्पल सेंटेंस की बात करूँ तो मैं ये कहूँगा, I adjure, I adjured him to tell me the truth. मैंने ये कहा, I adjured him to tell me the truth. Means ये हुआ कि मैंने उसको शपथ दिलाई, मैंने उसको शपथ दिलाई ताकि वो मुझे सच बोले। मैंने उसको शपथ दिलाई ताकि वो मुझे सच बताए। I adjured him to tell me the truth. तो फ्रेंड, ये थे हमारे टेन synonyms. अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।